जब वो आपस में बात करी रहे थे कि उन्हें सूच ना मिली एक और बॉक्स मिला है बॉडी पार्ट्स के साथ इस बार आदित्य की टीम वहां पहुँची, मीडिया वहां पहले ही पहुँच चुका था सर आपकी नाक के नीचे इतने मर्डर हो रहे हैं, आपको कुछ कहना नहीं है एक मीडिया कर्मे ने आदित्य को रोग कर पूछा हाँ, हमें भी मजा आ रहा है, सच, टू मच फान तुम लोगों को कोई कामवाम नहीं है, जहां देखो पहुच जाते हो, ये कैमरा पकड़े तुम लोग इंटिफेर बंद कर दो, तो हमारे कई काम असानी से ने पच जाए आदित्य खुस्से में उसे बोला, और धक्का मार के बोड़ी पार्ट के पास पहुचा खुशी उसे देखी रही थी कि इतना घुस्सा बरा पड़ा अब मीडिया वाले उसे बार बार टीवी पर दिखाने लगे किलर वहाँ भीर में मौझूद था, उसने आदित्य का रौदर रूप देखा, उसके काम करने का तरीका देखा इधर टीवी पर आदित्य को दिखाया जाने लगा लगातार देखिए इस ओफिसर का घुस्सा अपनी नाकाम्याबी छपाते हुए कैसे इसने हमारी समवाद दादा से बात की आदित्य को टीवी में एक टेरो कार्ड रीडर भी देख रही थी जब उसने आदित्य सिना का नाम टीवी में सुना और उसे देखा तो उसे कुछ याद आने लगा आदित्य की टीम को क्राइम की जगा पर काफी रात हो गई आदित्य ने सब को घर जाने को कहा और क्राइम जगा सील करवाई खुशी अपने घर पहुँची घर जाकर खुशी ने अपना फून आउन किया वाटसाप देखी रही थी और अदित्य का वाटसाप नमबर मिला उसने उसे देखा उसका स्टेटिस था दिल में हु तुम आखों में तुम बोलो तुम्हें कैसे चाहे बंदा बड़ा रुमांटिक है गर्फ्रिंट होगी इसकी अपका अभी लगाए ऐसा खुशी को अंदर से कुछ अच्छा नहीं लगा ये सूच कर कि वो किसी और के साथ है देखा तो स्टेटिस दो साल पहले का था ब्रेक अप हो गया होगा अभी दो साल से यही स्टेटिस है अब उसके कलीजे में थोड़ी ठंडक महसूस हुई पर वो ये समझ नहीं पा रही थी कि आदित्य के लिए उसके मन में इतनी स्पेशल फीलिंग क्यों है पहले कभी देखा नहीं सोची रही थी कि उसकी धड़कन एकदम तेज हो गई खुशी ने नोट किया जब भी आदित्य की सामने होती है या उसके बारे में सूचती है उसके मन को बड़ा सुकून मलता है खुशी ने अपने सीने पर हात लगाया और सोनी की कोशिश की आदित्य घर जा रहा था रास्ते में मरीन राइव पड़ा वैसे तो शायद आदित्य अब समल भी जाता पर जिस चगा को वो भूलना चाता था वो रोज किसी ना किसी बहाने से उसके सामने आती रहती थी उसे लगा जैसे कोई उसे बहां खड़ी देख रही है आदित्य के चहरे पर अजीब से उदास ही जा गई उसने तै किया जल्दी से इस के निपढ़ते ही दिल्ली वापस चला जाएगा यहां रहा तो वो उसकी यादे उसकी बातों से बाहर नहीं आ पाएगा आदित्य घर पहुँचा गाड़ी से उतरने लगा महात्रे बोला सर मैंने आपके लिए टिफिल लगबा दिया है वो रोज भाहर गेर पर लगा के चला जाएगा इसकी क्या सरूरत थी आदित्य बोला सर तबित खराब हो जाएगी ऐसे कैसे महात्रे डरते हुए बोला आदित्य ने उसके कंदे पर हाथ रखा और हामे सिरह लाके थांक्यू बोलके जाने लगा वेल्कम सर सर कल कितने बज़े हूँ महात्रे अपने जहरे पर चौड़ी से मुस्कान के साथ सीना फुलाए बोला आज आना साथ बजे तक आदित्य बोला आदित्य अपने फ्लाक पहुँचा देखा टिफिन में डूर पे लगा हुआ था उसने उठाया अंदर जाकर खाना खाया टीवी देखते देखते वो सू गया उसने देखा आज कोई उसका हाथ पकड़के उसे कहीं ले जा रहे है वही लड़की उसके खुले बाल उसकी कमर को छू रहे थे आदित्य बिना कुछ कहे बस उसकी साथ चले जा रहा था पता नहीं किस चगाव उसे ले आई देखा सामने बहुत से बैड लगे हैं कुछ पर बच्चे हैं और फिर वो उसे दूसरे रूम में ले गई चैन हो गया साथ में दो नर्स और वाट बॉय भी थे सब के चहरे पर मास्क थे वाट बॉय ने बच्चे को कसके पकड़ा वो बच्चा चीक रहा था और डॉक्टर कह रहा था बिल्कुल तर्थ नहीं होगा सब ठीक होगा आदित्य जैसे ही उस बच्चे को चुड़वाने के लिए जाने लगा उसे लगा जैसे उसके पहर जम गये वो ना हिल पा रहा था ना ही कुछ कर पा रहा था उसने देखा वहाँ साइड में दवाई के कुछ टब बे पड़े थे उन पर किसी फार्मसीटिकल कंपनी का लोगो है आदित्य ने जैसे ही नाम पढ़ने की कुशिश की उस लड़की ने उसका हाँ छोड़ दिया और पल्टी तो वही सफेदा खे चहरे पर बहुत सी लकीरे और उसने अपने सीने पर हाथ लाया और उपर देख के चीखे आदित्य हडबढा के उठकया पूरा पसीने से लथ पथ एक तम घबराया हुआ घड़े में देखा रात के तीन बज रहे थे ऐसे सपने रोज क्यों आते हैं पिछले दो सालों से वो सोचने लगा अगले दिन वो पुलीस स्टेशन पहुँचा उसने देखा खुशी और सलीम कुछ लोगों को इंटरोगेट कर रहे थे क्या कर रहे हूँ? उसने खुशी से बूचा सर ये सब हिस्ट्री शीटर हैं इनसे पूच्टाच कर रहे हैं खुशी बोली तुमाँ खराब है अगोबर खाके निकली हो घर से ये तुमें इंचुट कुण्जों का काम लग रहा है? क्या इनके फिगर प्रिंट मैच हुए किसी भी एविडेंस से? आदित्ती ने घुस्से में बोला नहीं सर वो करवाया नहीं खुशी डरते हुए बोली तुम मिस खुशी पहले आप इनकी फिंगर प्रिंट मैच करवाओ क्यों टाइम इस्ट कर रहे हो आप? आदित्ती ने घुस्से में कहा खुशी को उसका ये बिहेव अच्छा नहीं लगा वैसे तो एकदम बोल थी खुशी पर आज उसकी आँखों के कोरों पर पानी था उसने उन्हें छिपाया और नीचे देखते हुए वो ओके सर बोल के वहाँ से चली गए खुशी जब वहाँ से जा रही थी आदित्ती ने देखा उसने कोई बड़ा सा लौकेट कले में चीन के साथ पहना हुआ था चाहती थी कि आदी बोला जाओ फिंगरप्रिंट मांच कराओ बाते नहीं उदर किलर ने आदित्ती के नाम एक लेटर लिखा और हैड ऑफस में कुरियर बिचवा दिया आदित्ते राहुल के साथ कुछ क्लू ढून रहा था कि इसकी कडियां जूरने में लगा था कि खुशी उसके पास कुरियर लेकर आई और बोली आदित्ती सर आपके लिए कुछ आया है क्या है आदित्ती फाइल्स में उलजा हुआ बोला पता नहीं सर वो बोली अचा लाओ दो और आदित्ते ने जैसे ही उससे कुरियर लिया उसका हाथ दुबारा खुशी के हाथ से टाच हो गया उन्हें दुबारा करन सफील हुआ दोनों एक दूसरे की तरफ देख रहे थे कि तभी सलीम वहां आया अधिती ने इधर-दर दीखा और कुरियर ओपन किया उसमें एक लेटर था लेटर में लिखा था क्या अधित्ते सर सुना है आप बहुत एमानदार है मैंभी था अपना काम बहुत एमानदारी से करता था फिर एक दिन कुछ लोग मेरे बच्चे को उठा ले गए cog बात रुया इन पुलीस वालों के सामने गिर गिराया लेकिन इनके कान पर जून लखना रहेंगी अगला नमबर पाटल का है बचा सकते हो तो बचा लो उसे बस खाने से मतलब है अपने वर्दी का फर्ज में भाने से नहीं अब आदित्र ने तुरंट टीम के साथ पाटल को फॉलो करना शुरू कर दिया वैसे तो पाटल के पास कई फून आते थे वहां क्राइम हुए हैं वहां क्रिमिनल है पर वो फुलीस स्टेशन छोड के बहुत कम बाहर जाता था कुछ होता भी था तो हवलदार को और जूनियर इंस्पेक्टर को भेज के काम निकलवा लेता आदित्य, खुशी, सलीम, राहुल सब ही आदित्य की गाड़ी में थे और पारिल की दिंचर्या फॉलो कर रहे थे सरी ये पचीसफ़ा वड़ा पाव अंदर जा रहा है पर पार्टल बाहर नहीं निकला सलीम बोला हाँ इसको गैस भी नहीं होती, राहुल हाँ भी भरते हुए बोला कि लड़का कुछ तो प्लान होगा चुहे को बाहर निकालने का, नहीं तो वो खुद भी बिलने घुश सकता है, अदित्य बोला पुली स्टेशन में नहीं आएगा वो, मतलब पार्टल के एक घर पर, वो कुछ सूचते हुए बोला आज रात को कोई घर नहीं जाएगा, हम पार्टल को फॉलो करेंगे और उसके घर पे निकरानी रखेंगे गॉरेट, आदित्य बोला, खुशी मुस्कुराते हुए बोली, पूरी रात आपके साथ सलीम और राहुल को हसी आ गई पार्टल जब अपने घर निकला, आदित्य की टीम ने उसे अपनी गाड़ी से बिस्टन्स बना के फॉलो किया और उसके घर के बाहर छुप के देरा डाल दिया रात की समय पार्टल की घर के लाइट अचानक से बंद हो गई आदत ने समझ गया ये उसी गिलर का काम है उसने गण लोट की और अंदर जाने लगा खुश ही उसके साथ थी सलीम ने भी उसके साथ अंदर जाना चाहा पर उसने मना करके घर के एग्जिट पॉΙ्ट को घेरने का ओडर दिया सलीम और राहूल ने एक्जिट को कवर किया अंदर किलर ने पाठल को पकड़ के एक कुर्सी से बांध रखा था पाठल की पैंट कीली थी वो बहुत घबराया हुआ था उसकी बीवी और बच्चों को इकमरे में बंद कर दिया गया था अधित्य ने खुशी को इशारा किया कि उसकी बीवी बच्चों को चेक करे अधित्य ने पीछे से किलर को दबूचना चाहा पर वो हाथ नहीं आया और भाग के बाहर आ गया और बाहर अधित्य की टीम ने उसे पकड़ना चाहा तो उसने बंदूख हवा में लहरा दी मेरा तुमसे कुछ लिदा देना नहीं है हट जाओ वो बोल ही रहा था कि अदित्य ने उसे पीछे से पकड़ना चाहा लेकिन खुशी बीच में आ गई और वो गिर गया खुशी के ऊपर खुशी की लिपस्टिक के निशान अब उसकी शिर्ट पर थे पीछे आक्शन चल रहा था और खुशी के अंदर वीना बज रही थे अदित्य को बहुत गुस्सा आया वो जोर से चल लाया कुछ कर नहीं सकती तो कम से कम डांग न तड़ाओ जान का रहता तुम्हारा आया हूँ तब से देख रहा हूँ उसने उत्ते हुए खुशी को कितना कुछ सुना दिया और किलर के पीछी दौर लगा दी उसके पीछी सलीम और राहूल भी थे इधर खुशी उसकी डांच से इतनी आहत हो गए कि उसके आंसों निकलने लगे उस जैसे तैसे खड़ी हुई कि अचानक से उसके सीने में तेज दर्द होने लगा और उल्टियां शुरू हो गए उधर कुछ देर पीछा करने के बाद फाइनली उसने किलर को दपोच लिया चलो बेटा मिलखा सेंग रेस खत्म हो गई वो बोला और उसे पकड़के ले आया उसे लेकर आई और इंवेस्टिगेशन रूम में उसे बांध रखा था और बढ़ी ऐसी पूजा भी उतारी जा रही थी अधित्नी रूम में इंटर हुआ और सब को रूपने का इशारक किया क्या जादा चर्वी चड़िये तुझे अधित्नी उसका मुझ जूर से पकड़ते हुए बोला एक साल से तुझे ढून रहे है ऐसा क्या है तुझ में जो तू अभी तक हाथ नहीं आया और उसका मुझ जोर से जटक दिया अधित्नी सर आपको क्या लगा आपने मुझे पकड़ा मैं आया आपके हाथों में सर जी किलर बेशर्मी से बोला वो आगे बोला आप भी तो वही करते हैं सफाई मैं भी वही करता हूँ समाज को साफ करने का काम इस दुनिया में उनकी कोई जगा नहीं जो काम नहीं करते इतना बोल के वो थोड़ा एमोशनल हो गया मेरा बेटा था सर दस साल का शंकर नाम था उसका उठा लिया कुछ अस्पताल वालों ने बहुत ढूंटा नहीं मिला बहुत पुली स्टेशन के चक्कर काटे नहीं मिला फिर यही एक तरीका था सब का ध्यान अपनी धरफ खींचने का कितने सपने थे उसे लीकर आदित्य और बाकी सब के चेहरों पर कुछ तया के भाव आ गए तुझे क्या लगता है कुछ भी काणी बनाएगा मान लेंगे आदित्य उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठते हुए बोला पता कर लीजे सर आपके लिए चुटकी का काम है मेरे बारे में बता करना वो धीठ होकर बोला करोंगा ही पहले तुझे अच्छी सजा दिलवादू आदित्य बोला कुछ भी सजा दे दो सर बस मेरे बेटे का पता लगवा दो वो मेरे बसकी बात नहीं है आप कर सकते हो किलर एमोशनल होकर बोला आदित्य इंवेस्टिगेशन रूम से बाहर निकला बाहर कमिशनर उसका वेट कर रहे थे वो बोली well done my boy जो काम वो लोग पिछले एक साल से नहीं कर पाए तुमने चन्द दिनों में कर दिया so proud आदित्य अब कुछ सूच में पढ़ गया उसे ऐसे देख के कमिशनर बोले आदित्य क्या हुआ तुम कुछ खुछ नहीं लग रहे सर क्रिमिनल कोई खुद नहीं बन रहा था कही बार समझ उसे ऐसा करने पर मजबूर कर देता है ये ऐसे एक सताया हुआ पता है वो बोला सर क्या मैं यहां से जाने से पहले स्किलर ने जो कहा है उससे investigate कर सकता हूँ उस बच्चे के record बाली फाइल्स देखना चाहता हूँ जो यह बता रहा है बच्चे मिसिंग के एक केस को पाटल देख रहा था वो भी unsolved है तो जहाओ तो लीट कर सकते हो कमिशनर बोले ठीके सर कल मैं मिलता हूँ पाटल से आज तो वैसे ही वो धीला हुआ पड़ा है आदित्य बोला आदित्य जब घर जाने की तयारी कर रहा था उसकी रूम में आनन फानन में एक लेडी को सी लंबा कुर्था, प्लाजो, गले में मोती की बड़ी माला पाल खुंगराले, पड़ी सी बिंदी ने आएका मिन सा, वो बोली आतो गई हो, और कितना अंदर आओगी आप आदित्य ने उसे देखते हुए बोला पीछे सी कॉंस्टेबल गुपता भी था आदित्य ने उसे जाने का इशारा किया उसने कहा कि सर मैं एक टैरो कार्ड रीडर हूँ और मैं आपसे कुछ बात करना चाहती हूँ किसी के बारे में क्या वो किसी क्राइम या क्रिमिनल से रेलेटिड है वो बोला नहीं सर पर कुछ बताना है आपको वो बोली बताए आदित्य ने उसे देखते हुए कहा सर इसके लिए आपको मेरे साथ मेरे घर चलना होगा वो बोली आप आदित्य की ठन की उसने उसे उपर से नीचे देखा और कहा देखिये मैडम अभी तो मैं लेट हो रहा हूँ और रही बात कुछ बताने की वो आप यहाँ बता सकते है सर आप शायद यहां मेरे यकीन ना करें आप मेरे साथ चलिए वो बोली आदित्य को वो औरत पागल लगी वो जूर से बोला गुपता जरा चाए पिला मैडम को देखिये मैम चाए पीजे हमारे यहां एकदम स्वादिष्ट चाए बनती है और अपने घर चाईए मुझे कुछ नहीं पता करना कहते हुए वो पाहर निकल गया वो गाड़ी की तरफ गया कि उसने दिखा कार की बैक पे लिखा हुआ था I want to meet you वो जूर से चल लाया मात्रे मात्री दोड़ के आया जी सर क्या है ये किसने लिखा है ये वो उसे दिखाते हुए बोला पता नहीं सर मैं साफ कर देता हूँ कहते हुए मात्रे ने साफ करनी की कोशिश की पर कुछ निशान रह गये किस चीज से लिखा है हत है मिटी नहीं रहा वो बढ़ बढ़ाया आदित्य जैसे ही गाड़ी में बैठने लगा उसने दिखा खुशी अपनी कार के बाहर खड़ी थी और किसी को फोन पर कंटिनुस बजाने में लगी थी क्या है ये जल्दी पहुँचो सारी राथ तुमारा वेट नहीं कर सकती मैं खुशी फोन पर किसी को छाड़ते हुए बोली मिस खुशी आदित्य बोला कुछ प्रॉब्लम है सर गाड़ी पंक्चर हो गए है मकानिक का ही वेट कर रही थी वो आया ही नहीं खुशी ने फोन कट करते हुए कहा ठीक है आप एक काम कीजे मेरे साथ आईए मैं आपको घर ड्रॉप करता हूँ मात्रे आपकी गाड़ी को ठीक करवा के ले आएगा आदित्य ने कहा मात्रे जैसे उसने कहा वो तुरंट दोड़के उसके पास आगया और आदित्य को चावी दी आदित्य को खुशी के साब किया हुआ वो बोली आदित्य ने उसे देखा क्या कहा दुमने उसने पूछा सर मैंने नो प्रॉब्लम कहा था खुशी डरते हुए बोली नहीं उसके बाद वो उसे देखते हुए बोला उसके बाद आदि कह दिया था आपका नाम लंबा है न तो मैंने सोचा सौरी सर आज के बाद ना ऐसा कभी नहीं होगा खुशी डरते हुए बोली आदी नाम से आदित्य की यादे जोड़ी थी और खुशी ने उनी ठहरी हुई यादों को पत्थर मार के हिला दिया था आदित्य खुशी के आदी बुलाने से थोड़ा विचलित हुआ दिल को लगा आपको आदी बुलाना चाहिए जैसे कि नाम आपके लिए ही बना हो खुशी ने डरते हुए कहा आदित्य को खुशी का उसे आदी पुकारना अच्छा नहीं लगा वो बोली सर आपके उपर आदी नाम सूट करता है मैं आपको आदी बुला सकते हूँ कुछ लम्हों की कसक कभी नहीं जाते वो कही ना कहीं से किसी ना किसी रूप में आकर हमसे टकराते रहते हैं उसकी याद दिलाते रहते हैं यू किन कॉल में आदत्य उसने कहा और काड़ी स्टार्ट कर दी थोड़ी दूर पहुचे इथे कि खुशी ने कहा आदत्य में म्यूजिक आउन कर सकते हूँ हाँ बलकुल उसने कहा खुशी ने एफम चालू किया जिसको दुआओं में मांगा तू है वही रहनुमा खुशी को इस तरह अदित्य के साथ जाना बहुत अच्छा लग रहा था उसके चहरे पर एक मीठी सी मुस्कान आ गई थी जो जानी का नाम लहीं ले रही थी कुछ तेर्चुप रहनी की बाद अदित्य ने खुशी से पूचा तो खुशी किस चीज की सरजरी हुए तुमारी मेरा हार्ट ट्रांस्प्लांट हुआ है दो साल पहले खुशी ने कहा ओ, ओके अदित्य ने जवाब दिया सुने बहुत सी बार हार्ट रिस्पॉंड नहीं करते अदित्य ने पूचा जीब पर मेरे साथ उल्टा हुआ सरजरी से पहले में बहुत डिप्रेशन में थी अपनी बिमारी को लेकर सब कुछ बहुत पैनिक था जीने की कोई तमन्ना नहीं थी पर सरजरी के बाद में जीने लगे खुश रहती हूँ हम, आदित्य ने कहा डाक्टर ने बताया था बहुत जिंदा दिल लड़की थी जिसका हाट मुझे दिया गया अम, नाच्रल डेथ थी उसकी, ओगन डोनर थी और मुझे किस्मत से उसका हाट मिल गया और मैं खुद भी अपने अंदर आई बदलाव को महसूस कर सकती हूँ खुश ही बता रही थी वो कुछ जवाब देता है इससे पहले ही गाड़ी एक सिगनल पर रुखे खुशी ने देखा एक बच्चा आगे वाली गाड़ी के बाहर भीक मांग रहा था खुशी ने तुरंत अपने पॉकेट में हाट डाला कुछ वालनट्स निकाली और विंडो से अवाज लगा कर इस बच्चे को बुलाया ये ले रख वो वालनट उसे देते हुए बोली और सुन कहा रहता है आसपास ही घर है क्या तेरा वो बुला हाँ दीदी वो सामने अमारा घर है कल सुबा मुझे मिलना तेरे घर पर मिलती हूँ चल भाग अब कहते हुए खुशी है सी आदित्य ने खुशी से पूछा कल क्यों बुलाया उसे वो मैं कैंजी उसे जुड़ी हुई हूँ वो इन बच्चों की नाइट क्लासस लेते हैं इसको भी वही डलवा दूँगी खुशी बोली ग्रेट जॉब खुशी वो बोला और आपने उसे क्या दिया खाने को अदित्य गाड़ी आगे बढ़ाते हुए बोला वालनेट थे मैं मैं रोज देती हैं इस गुट फो हाट तो जबरदस्ती खाने पड़ते हैं मुझे विल्कुल पसंद नहीं है नाग से कोड़ते हुए वो बोला और मुस्कुराई अच्छानक आदित्य को याद आया आदिती भी कितनी चूजी थी खाने को लीकर वालनेट से तो उसे सब्थ नफरत थी कहा चली गए तुशूना प्लीज एक बार फोन कर देख अभी तक नंबर भी चेंज नहीं किया मैंने दिमाग ने कहा बहुत बार बदल ले वै दिल हमीशा तुमारा वेट करता है प्लीज आजाओ शूना एक बार बात करो तुमारी सारे नकरे उठाओंगा जो कहोगी जैसा कहोगी बस एक बार मिलो सोचते हुए उसकी आँखों में नमी आ गई अजीब सी तसल्लिम मिलती है तुझे सोचने पर भी फिर कैसे कह दूँ कि तुझसे इश्क बेवजा था Everything okay आदित्या खुशी ने उसे उदास देखके पोछा हाँ वो बोला खुशी का कार आचुका था उसने बाई के और थांक्यू बोलके जाने लगे उसने देखा आदित्य की पलक का बाल उसके गाल पर था उसने इशारा किया आदित्य समझा नहीं उसने वो बाल लिया आदित्य के हाथ में रख और बुली आप जो चाहते हो विश्च करो पूरी जरूर होगी तुम यकीन करती हो इसमें आदित्य बोला मेरे विश्च तो पूरी होने से रहे पर तुम कहती हो तो तुम्हारे लिए मैं कुछ मांग लेता हूँ आदित्य नहीं कहा कहते हुए बाल फूक मारके उसने उड़ा दिया खुशी को बहुत अच्छा लगा आप जितने दिखते हैं उतने खरूस है नहीं वो बोली अद्य आदित्य नहीं कहा सिर्फ कुछ दिनों में आपने हमें खरूस का तमगा भी पकड़ा दिया आपको मेरी लाइफ की बारे में कितना पता है सिर्फ चंद मुलाकातों में आप मुझे जज नहीं कर सकती कहते हुए आदित्य मस्कुराया येस आप सही कहते हैं, बिना किसी को जाने जाज क्यों करना, पता नहीं वो जिन्दिकी की किन हालातों से गुजरा हूँ, खुशी सोचते हुए बोली, बाते अच्छी कर लेती हैं आप, आदित्ते ने उसे कहा, सेर में कॉफी भी अच्छी बनाती हूँ, अगर आप चलें तो, खुशी दी में से बोली, फिर कभी, अभी मुझे जाना है, कहते हुए आदित्ते उसे ड्रॉप करके चला गया, आदित्ते घर पहुँचा, कपणी चेंच कर रहा था, शर्ट उतार के बेट पर डाली, उसने कुछ देखा और दुबारा उसे उठाया, खुशी के लिप्स्टिक के निशान बने हुए थे उस पर, अभी भी, अच्छी लड़की है, बस हरकत ही बच्चो वाली करती है, बेवज़ाई कहीं का सारा गुसा उस पर ही निकल जाता है, पता नहीं क्यों जब उसकी आँखों में देखता हूं लगता है, खींच लेगी मुझे, शायद यही वज़ा है उससे दूर रहने के लिए, क्या कर रहा था मेरा बच्चा, वो बोली, कुछ नहीं, बस खाना खाने वाला था, अधित ने कहा, तु कब लोट रहेगे बता, जीना जी ने पूछा, मामा एक और केस है, वो सॉल्फ होते ही रिटर्न, अधित ने जबाब दिया, अच्छा सुन, वो पापा के दोस से ना शर्मा अंकल, वो चाहते हैं तु एक बार उनकी बेटी से मिल ले, रिना जी बोली, क्या यार आपका फिर से शादी पुरान चालो हो गया, अधित पे खीचते हुए बोला, हाँ, साल हो गया से टल हुए, कब तक शादी नहीं करेगा, मैं अभी ठीक हूँ, तिरे ले लड़की ढूण सकती हूँ, कल को मुझे कुछ हो गया थो, चालो हो गया आपका एमोशनल पुरान, नहीं करनी कभी भी, आप बस शुरू मत हो जाओ, पर क्यों, तुम आज कल के बच्चे इस दुनिया में मा बाप ना हो, तो आदे बच्चे मनमानी करके कुवा रही रह जाएं, अचा तुझे कोई पसंद है तो बता दे, तो जहां कहेगा ना वहाँ दीरी शादी करवाओंगी, ममा वाला सच्चा प्रामिस, वो बोली, आप फोन रखो बाद में बात करते हैं, अभी भूग लगी है, खाना खाना है, वो बोला, बिटा एक बार मिल ले उससे, अगर पसंद ना है तो मना कर देना, देख वरुन भी शादी कर रहा है, नेक्स्ट मंथ, अभी कार्ट दे कर गया, जीना जी उसे मनाते हुए बोली, अधित्य ने देखा, बीच में वरुन का फोन भी आ रहा था, रखो फोन बाद में बात करता हूं, अधित्य ने कहा, अरे पर, जीना जी बोली रही थी, कि उसने फोन काट दिया, वरुन भी IPS बन चुका था, उसकी पोस्टिंग उत्तर प्रदेश में थी, पर अब उसने दिल्ली ट्रांसफर ले लिया था, अधित्य ने वरुन का फोन रेसीव किया, अरे भाई, कैसा है तू, वरुन सामने से बोला, बस मस्त, तू सुना, तू भी दिल्ली पहुँच गया, अब दोनों भाई मिलके गदर बचाएंगे, सुने तू भी ट्रेन में चड़ी गया, कब है शादी, अधित्य ने पूछा, अगले कुछ दिनों में सब सॉल्व हो जाना चाहिए, हाँ इसलिए फोन किया है, तू दिल्ली वापस कब आ रहा है, तेरा केस कितना पैंडिंग है, वरुन ने पूछा, अगले कुछ दिनों में सब सॉल्व हो जाएगा, अधित्य बोला, नाम दो बता दे बाबी का, सोनम नाम है उसका, मीन्स अगले मंद वापस दिल्ली ना, वरुन ने पूछा, हाँ एक और केस है, वो निप्टा के सीधा दिल्ली, वैसे भी यहां मन नहीं लगता है हार, अजीब अजीब से खयाल आते रहते हैं, अधित्य कुछ खोया हुआ से बोला, तू मुझे एक बाद बता, कब तक परच्छाई के पीछे बागता रहेगा, तुझे नहीं लगता आपको ज्यादा हो गया, अगर इश्क सच्चा होता, तो क्या वो तुझसे कभी मिलना नहीं चाहती, सब जूटता अधित्य, बाहर निकल इस अपने की दुनिया से, देख बाहर की दुनिया बहुत हसीन है, आदित्य वरुन की बाते सुनते हुए, वही शर्ट देख रहा था, जिस पर खुशी की लिप्स्टिक के निशान थे, हम्, वो बोला, बस भैस की तरह न सिर हिला और हम्, हम् कर, और तु कुछ करने लायक तो बचा नहीं है, वरुन चल लाया, शादी में तुझे चाहे कितने भी इंपॉर्टन काम हो, तुझे यहां रुखना है तीन-चार दिन, मुझे ही तेरे लिए कुछ करना पड़ेगा, अच्छा सुन, सुनम की ना एक फ्रेंड है, बिल्कुल तेरी तरह है, तु कहें तो बात चलाओ, या फोन नमबर देदू, वैसे भी तुझे फोन वाली ज्यादा पसंदा आती है, वरुन हस्ते हुए बोला, यहीं से पंच मारूंगा, ढूंड लोंगा खुद अपने लिए, आपको महरबानी करने की जरूरत नहीं है, आदेत्ते बोला, मैं भी वही चाहता हूँ यार, अपने लिए ना सही फामली के लिए भी सोचना पड़ता है, वो जो भी थी, आई और चली कई, अगर तुझ से कुछ होता उसका, तो एक बार तुम मलती, चल माना उसकी कुछ मजबूरी होगी, पर तु क्यों खुद को जला रहा है, अंकल भी नेक्स्ट मन्थ रिटायर हो रहे हैं, अंटी ने बताया, वो तुझ से क्या चाहते हैं, बस यही कि तू भी सेटल हो जाए, वो भी खुशी से अपना रिटायर्मेंट एंजॉई कर सेकें, वरुण ने उसे समझाया, आज मम्मा ने तेरी बहुत कान बरियां लगता हैं, आधित्य हस्त वे बोला, वरुण बोला, ऐसी भात नहीं है यार, बच्पन से तुझे जानता हूँ, फिक्र है तेरी, कहने को घायल तो यहां हर एक परिंदा है, लेकिन जो फिर से उड़ सका, वही तुझे जिन्दा है, सब की कोई ना कोई कहानी होती है, लेकिन सभी री रह हैं, तेरी तरह नहीं, सोच और आगे बढ़, चल अभी फोन रखता हूँ, मिल मुझे जल्दी से याँ आगर, कहते हुए पर उन्हें फोन रख दिया, उस रात आदिते एक पलखो भी नहीं सो सका, रह रहकर उसे खुशी का अपनी उपर गिर जाना याद आ रहा था, उसे अच्छा नहीं लग रहा था, जो इमोशन अभी तक अदिती को लेकर थे, वो अब धीरे-धीरे बदलने लगे थे, उसने अदिती का वही नंबर आज फिर कई बार ट्राई किया, पर वो बंध था, काश दो साल पहले ही कुछ बंग्या होता, ये काश शब्द में न जाने कितनी जिंदगियां उलचकर रह जाते हैं, जबर्दस्ती ही मैं उसे अपना हाल बताता रहता हूँ, वो याद करे या ना करे, मैं बेवजा ही उसे याद करता रहता हूँ, मनुष्य का सुभाव, आखिर कब तक वो भी एक परच्वाई के पीछे बागता रहता, जीना बोलता जा रहा था वो, उसने अपना वाट्साप चालू किया, उधर खुशी भी आज सोने ही पा रही थी, आज तो जैसे उसका दिन ही बन गया था, आदित्य से पहली बार इतनी बादे हुई थी उसकी, उसने अपना फोन उठाया, दीखा, आदित्य भी वाट्साप पर उनलाइन है, खुशी का चुल बुला नेचर, उससे रा नहीं गया, उसने हाई मेसेज कर दिया, आदित्य ने भी रिप्लाई किया, आप सोई नहीं अभी तक, उसने पूछा, नीन नी आ रहे, आदित्य ने जवाब दिया, मुझे भी, और बातों का सुलसिला चालो हो गया, बे रात आदित्य की आँख लेगी, उसने आज देखा, बहुत से बादल चाय हुए थे, एक तम सफेद रंगे, बादलों में कोई लड़की खड़ी है, धक्का दे दिया, और आदित्य किसी के उपर गिर क्या, उसने उठते हुए देखा, वो खुशी थी, और जब पलटके देखा, सामने कोई नहीं खड़ा था, आदित्य का अचानक फोन बजा, सर में आग्या हूँ, मात्रे बोला, क्या टाइम होय मात्रे? अदित्य ने नीन में बोला, सर साथ मज गय हैं, मात्रे बोला, क्या बात कर रहा है? अदित्य ने हड़ बढ़ा आते हुए कहा, अदित्य उठा, कुछ देर सोचने लगा, क्या-क्या सपने देखने लगा हूँ मैं? कहते हैं जो सारा दिन सोचा जाए वही सपने में आता है पर मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं होता वो उठा और तयार होके निकल पड़ा आज उसे पाटल से मिलना था मिसिंग बच्चों के केस के सिलसिले में वो पुली स्टेशन पहुँचा मिसिंग बच्चों के केस के सिलसिले में वो पुली स्टेशन पहुँचा उसने खुशी सलीम राहुल को भी वहीं बुलवा लिया था सलीम और राहुल पहुँच चुके थे आदित्य ने पूछा खुशी कहा है अभी तक नहीं आई सर वो आरे होगी सलीम ने कहा क्या पाटिल रात को नेंद आई अदित्य पाटिल के सामने खड़ा होकर बोला पाटिल लुटके सीधा अदित्य के पैरों में लोट किया सराप नहीं होते तो आज दू दिन बाद मेरा तीसरा मना रहे होते लोग वो किलर न जानी कब घर में खुसाया मैं उसे पकड़ता उससे पहले उसने मुझे पकड़ के बांध भी दिया पाटिल बोला सलीम असने लगा पाटिल से बात करी रहे थे कि वहाँ खुशी भी पहँच गई उसने मुस्कुराते हुए गुड मॉनिंग किया आदित्य ने उसे दीखा आज वो बहुत सुन्दर लग रही थी और उसकी आखे उनसे तो उसे अब दर लगने लगा था उसने इधर उधर दीखते हुए गुड मॉनिंग किया पाटिल बताने लगा सर दो साल पहले की बात है कुछ आदमी आये थे मेरे पास कि उनके बच्चे खो गए हैं और किसी अस्पताल पर शक भी चताया था पर सर बिना किसी सबूत की इंवेस्टिगेशन कैसे करते वैसी कुछ लोगों से उस समय ECP सर ने बात की थी कुछ मिला नहीं और उन्हें छोड़ना पड़ा आप चाहों तो ECP सर से मिल लीजे इतने में आपने वहां आ गया पाटिल ने कहा आपने वड़ा पाउ लेकर आ सबके लिए फिर उसे याद आया नहीं आपने रहने दे सर को वड़ा पाउ पसंद नहीं है खुशी को हसी आ गई इस बार आदित्य को भी उसकी हरकतों पर हसी आ गई वो लोग बात करी रहे थे कि पाटिल के पास फोन आया उसके जूनियर इंस्पेक्टर का सर एक काड़ी मिली है उसमें कुछ बच्चे मिले हैं अगवा करके ले जा रहे थे पकड़ लिया है लड़कों को पाटिल ने ये साब आदित्य को बताया आदित्य तुरंथ वहां के लिए निकल पड़ा वहां जाकर उसने देखा गाड़ी के बाहर चार-पांच बच्चे डरे सेह में बैठे थे और दो लोगों को पुलीस ने पकड़ रखा था सर इनके सबके मूँ बंदे हुए थे और हाथ पैर भी अभी खोले हैं बच्चे थोड़े डरे हुए थे देखने से करीब जुगी वाले लग रहे हैं जूनियर इंस्पेक्टर बोला हाँ ठीक अब मैं देख लूँगा बाटल बीच में बोला फिर देखा आदित्य उसे घूर रहा है तो चुप हो गया और जूनियर इंस्पेक्टर को हाथ से इशारा करके वहां से खिसका दिया आदित्य ने देखा बच्चे सच में डरे हुए थे उसने मैटाडोर के अंदर देखा उसे एक फार्मसिटिकल कंपनी का लोगो देखा आदित्य ने उस लोगो को कहीं तो देखा था उसने याद करने की कोशिश की ये वही निशान था जो उसने राद को सपने में देखा था आदित्य का दिमाग ठंका सलक चल क्या रहा है आदित्य ने उन आदमियों को अर्रेस्ट करवाया और अपनी इंवेस्टिकेशन रूम में भेजा उसने देखा खुशी उन बच्चों को पास की दुकान से बिस्किर के पैकेट लेकर दे रही है सबको उसने पानी पिलाया आदित्य को उसे देखकर अब सुकून सा मिलता था आदित्य उसके पास कया सो सबका नाश्ता हो गया हो तो इनने ले चले इनके पैरेंस भी परिशान होंगे जी सर, कहते हुए खुशी मुस्कुराई आदित्य भी मुस्कुरा दिया सलीम देख रहा था वो आदित्य के जाते ही खुशी के पास आकर बोला कौन सी बूटी पलाई दोने इने ये मुस्कुराते भी है चुपकर मुस्कुराता हुआ कितना अच्छा लगता देखना खुशी आदित्य को निहारते हुए बोली कि आचानक आदित्य का उसके आई कॉंटाक्ट हो गया और वो जीप गई हलका हलका एहसास दोनों को होने लगा था इधर इंवेस्टिगेशन रूम में जम कर दोनों मेटडूर वाली आत्मियों की दुनाई हो रही थी पर उन्हें ज्याद़ कुछ पता नहीं था सर हम तो डॉक्टर साहब के यहां काम करते हैं उन्होंने कहा था दवाई है सप्लाई करनी है तो लेकर आके वो बोले सर ज्याद़ कुछ नहीं बता रहे हैं यह रहूल ने आदित्य को बताया किस डॉक्टर के यहां काम करते हैं यह पता करो आदित्ये ने कहा सर कोई विपिन भोसले नाम का डॉक्टर है क्लीनिक है उसका पास में ही सलीम ने आदित्ये को कहा चलो ज़रा मिलकर आते हैं खुशी तुमा रहो लिनका मुझ खुलबाओ क्या उगलते हैं देखते हैं ओके सर खुशी ने कहा और लग गई दुबारा उनात्मियों की मरम मत करने आदित्ये जब जाने लगा उसने देखा वो टेरो कार्ट रीडर उसे रॉफिस में आती हुई मली सर मुझे आपसे कुछ बात करनी है वो आदित्ये को देख कि उसके पास आकर बोली अभी तो मैं बिज़े हूँ आदित्ये ने जाते हुए कहा ये लीजे सर मेरा ड्रेस जब भी आपको लगे आप आईए मुझे आपको कुछ बताना है वो उसे कार्ट देते हुए बोली ठीक है शाम को अगर जल्दी फ्री हो पाया तो मिलता हूँ आपसे क्लीनिक पहुँचे और सीधी कैबिन में खुस गए विपिन ने उन्हें जेंटलमेन की तरह हेलोग किया कहीं सर मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ विपिन बोला मदद तो आपको करनी पड़ेगी आज एक मेटडूर पकड़ा है हमने उसमें कुछ बच्चे थे वो आदमी आपका नाम ले रहा है आपके यहां ही काम करते हैं वो दोनों आदित्य बोला सर मैं एक रिस्पेक्टिव डॉक्टर हूँ मेरे ही आदमी होंगे पर उन बच्चों के बारे में मैं कुछ नहीं जानता हूँ अगर ऐसा कुछ हुआ है तो आप उन लोगों को बिलकुल मत छोड़ना विपिन स्याना बनते हुए बोला उसकी फिक्र आप मत कीजे छोड़ना तो मैंने सीखा ही नहीं है आदित्य ने उसी कहा आपको कुछ पता चले या बताना हो तो मेरा नमबर ले लीजे दोर पकड़ी गई है विपिन ने फोन पर कहा मैं देखता हूँ तुम टेंजन मतलो सामने से मनुष नहीं जवाब दिया आदित्य ने पाठल को फोन किया पाठल एसीपी सर के बारे में तुम कुछ बता रहे थे आहां सर वो नोनी किसी लड़की के कहने पर इन्वेस्टिगेशन करवाई थी पर कुछ हाथ नहीं आया था सलीम एसीपी से मिलते हैं पहले वो बोला आदित्य और सलीम एसीपी के पास पहँचे आदित्य ने एसीपी के रूम से बाहर से परमिशन ली और जैहिंद सर कहते हुए वो अंदर आ गया सर मुझे पाडल ने आपके बारे में बताया मैं एक केस को इन्वेस्टिगेट कर रहा हूँ आज भी हमें कुछ बच्चे मिले हैं एक मेटडोर डॉक्टर विपिन की थी और फार्मा कंपनी का लोगों भी मिला है अभी मुझे वो जानना है पूछदाच के लिए पर सर दो साल पहले भी कोई बच्चे अगवा हुए थे आपने कुछ इन्वेस्टिगेशन करवाई थी सर कुछ दिनों पहले मैंने एक किलर को पकड़ा था उसने कुछ बताय था उस बारे में आदित्य ने पूरी बात इसी भी को बताई हाँ आदित्य जहां से बच्चे अगवा हुए थे वहाँ पास ही एक मेडिकल कॉलेज भी है वहाँ की दीन मिस्टर कुलभूशन प्रसाद वर्मा मेरे मित्र है उन्होंने मुझे बुलाया था और कुछ हिंट दिया था एक लड़की का भी मर्डर हुआ था और विपन और उसका एक दूस्त राजीव भी उसमें सस्पेक्ट थे किसी लड़की के कहने पर इंवेस्टिगेशन करवाई गई थी पर मिला कुछ नहीं बहुत पूचताच हुई पर बिना सबूत के हमारे हांद बंदे हुए थे और रेपिटिट डॉक्टर्स हम जादा कुछ करनी ही पाए इसी भी बोले सर आप मुझे इस मेडिकल कॉलिज का ड्रेस देंगी प्लीज और डीन सर से आप बात कर ली जे एक बार मैं उनसे मिलना चाहता हूँ आदित्य ने कहा अरे बलकुल रुको मैं तो मारे सामनी ही उनसे बात कर लेता हूँ एसी पी बोले एसी पी ने फोन लगाया हेलो वर्मा जी मैं एसी पी जोशी बोल रहा हूँ आपसे हमारे officer मिलना चाहते हैं अगर आप permission दें तो उसे किसी case के सिलसले में आपसे बात करनी है ACP बोले ठीक है आदित्य तुम जाओ और ये रहा address ACP ने उसे एक paper पर address लिख कर दिया Thank you sir, जेहिंद कहते हुए सलीम और आदित्य वहां से निकल आए आदित्य ने बाहर आकर मातरी को medical college का नाम बताया और वहां जानी का order दिया सरम सही दिशाम investigate तो कर रहे हैं न ये case और वो case तुरकुल different भी हो सकते हैं सलीम ने कहा बिलकुल सलीम पर हमें खुद नहीं पता सही क्या है और गलत क्या तो हमें जानने में मेनत तो करनी होगी न आदित्य ने उसे कह आदित्य और सलीम बाते करी रहे थे कि मातरे निगाड़ी रोगी सर्व कॉलेज आ गया आदित्य उत्रा साथ में सलीम भी दोनों college क्रॉस करते हुए अंदर बढ़ रहे थे आदित्य इस बात से वेखबर था कि ये उसकी आदिती का ही college है ये वही जगा है जिसके बारे में वो कब से जानने की कोशिश कर रहा था सामनी से सी आ रहे थी वो इसी college में ऐसा junior assistant काम करती थी और अपना MSB कर रहे थी उसने आदित्य को देखा एक पल को रुखी उसे उसका चेरा कुछ जाना पहचाना लगा पर सिया उसे ठीक से पहचान नहीं पाई क्यूंकि उसने उसे बस WhatsApp की DP में देखा था वो भी दो साल पहले और वो इतना श्योर थी कि उसने इस लड़के को कहीं तो देखा है वो उसे तब तब देखती रही और याद करती रही जब तक वो ओजल नहीं हो गया अदित्य का फोन बजा खुशी का फोन था वो फोन उठाते ही बोली सर फार्मा कंपनी के MD, 24 और किसी डॉक्टर राजीव का नाम भी उगला इन दोनोंने मैं जाकर पूशताच करूँ अहां ठीक है साथ में राहूल को भी ले जाना और अपना GPS on रखना कुछ प्रॉब्लम हुई तो हम तुमें ट्रीस कर लेंगे आदित्य ने कहा ओकी सर खुशी बोली और फोन कट कर दिया आदित्य दीन के रूम में इंटर हुआ में आई कामन सर उसने पूछा ये सर प्लीज कहते हुए कुल भूशन जी ने उन्हें बैठने का इशारक किया सर एसीपी जूशी ने आपको बताया था कि मैं किस वशा से मिलने आया हूँ आदित्य बोला सर मैंने कपराधी को पकड़ा है और उसका कनेक्शन बस्ती में खोई हुए बच्चों से है सुना था कि आपके कॉलिज के कुछ स्टूडन्स और प्रोफेसर से पूछताच की गई थी इस बारे में सर आज भी एक मेंटरोर से कुछ बच्चे मिले हैं डॉक्टर विपन भी आपकी ही कॉलिज के स्टूडन्ट है वो सस्पेक्ट है हमारे जी सर राजीव अब हमारे यहां प्रोफेसर नहीं है विपन और मनोच के अपनी क्लीनिक है कुल भूशर ने कहा राजीव पर शक भी एक लड़की के मुर्डर की विजह से गया था और वो मुर्डर भी यहां मुंबई में नहीं हुआ था तो पुलीस ने कुछ खास इंट्रेस्ट नहीं लिया फिर एक लड़की आई थी उसने बताया कि उसने विपन राजीव को छूपड़ी के बच्चों की बीच देखा तो हमने इसी भी से बात की थी उस बारे में कुल भूशर ने बताया सर क्या हम उस लड़की से मिल सकते हैं? आदित्त ने कहा उसका तो आक्सिडेंट हो गया था दो साल पहले ही बहुत महनती और बहुत इंटलिजन्ट रड़की थी कुल भूशर ने बताया सर आक्सिडेंट था या मर्डर? आदित्त ने कहा आक्सिडेंट ही कहा था पुलीस ने इसी ट्रक ने उसकी स्कूटी को कुचल दिया था पर डाउट मुझे भी था क्योंकि कुछ दिनों पहले ही वो सबूत लेकर आई थी और एक वीक के अंदर ही डेथ उसकी वज़ा से छे लोगों को नई जिन्दिया मिले हैं उसके टोटल छे औरगन डोनेट हुए थे बहुत प्रात्ना की उसके लिए लोगों ने कुल भूशन जी ने अफसूस जताते हुए कहा सर कोई फ्रेंड या फैमिली जिनसे बात की जाए हाँ अधिती की एक फ्रेंड है सिया कुल भूशन जी बोले अधिती नाम सुनते ही अधिती की रोंग्टे खड़े हो गए उसके कान उचे हो गए सर क्या नाम बताया आपने उस लड़की का अधिती ने दुबारा कन्फर्म किया उसका नाम अधिती अधिती मलोत्रा था उसके पिता भी लखनाओ में सर्जन है कुल भूशन जी बोले अधिती को अभी तक ही नहीं पता था कि उसी की अधिती है पर अधिती नाम सुनते ही उसके शरीर में कपकपी से होने लगी उसकी आँखों से धुंदला से दिखने लगा अहां पूछ रहे थे फैमली, फ्रेंड, कुल भूशन जी बोले उसकी एक फ्रेंड है सिया वो हमारे यहां से MS कर रहे है अभी मैं आपको उससे मलबा देता हूँ पियून आपको उसके पास ले जाएगा कहते हुए उन्होंने पियून को बुलाया और कहा कि इन्हें सिया से मलबा देजी और क्लास का पता दिया सिया सिया का नाम सुनकर ही अधित्य की खबरा 38 हो गए कहीं ये अधित्य उसकी अधिती तो नहीं और ये सिया वही तो नहीं उसकी best friend, उसकी roommate अब आदित्य से कुरसी से खड़ानी हुआ जा रहा था, वो लड़ खड़ाने लगा, कि भागवान, तुझसे कुछ नहीं मांगा इन दू सालों में, उसकी सलामती के सिवा, तुझसे आगे भी कुछ नहीं मांगूंगा, बस यी अदिती मेरी अदिती ना हो मुझे तू उसका साथ नहीं दे सकता ना दे बस उसे सलामत रखना अदिती कुछ भी मत सोच हजारों अदिती होंगी इस दुनिया में ये तेरी अदिती नहीं हो सकती उसके दिमाग ने कहा चाहे मुझे वो कभी न मिले पर उसके साथ कुछ बुरा नहीं होना चाहिए मुझे दीना सिखाए उसने उसे कुछ होआ तो मैं नहीं रहूंगा उसका दिल कह रहा था और वो लड़कडाएक अद्मों से दीन के रूम से बाहर जा रहा था अदित्य लड़कडाएक अद्मों से दीन के रूम से बाहर निकला सलीम उसके साथ था वो समझ नहीं पा रहा था कि अदित्य सर कोई दम से हुआ क्या है उसने उसे ऐसे देख के पूछा सर आप ठीक है अदित्य ने कोई जवाब नहीं दिया उसका दिल दिमाग सब कुछ बंद हो चुका था वो बस प्यून के पीछे चला जा रहा था अपने भगवान से प्राथना करते हुए कि ये उसकी अदित्य ना हो प्यून एक रूम से बाहर जाकर खड़ा हो गया सर प्लासिस तो खत्म हो चुकी है यहाँ पर सारे जूने रोते हैं मैं उन्हें देख कर आता हूँ अगर वो यहाँ हुई तो कहते वे वो अंदर चला गया आदित्य वही एक दिवार के साहरी खड़ा होकर बाहर गार्टन की तरफ देखने लगा प्यून कुछ तेर में आया बोला सर माडम तो हॉस्टल चली गए है यहाँ से आगे ही थोड़ी दूर पर हॉस्टल है मैं आपको वहाँ तक छोड़ देता हूँ सलीम ने देखा देते कुछ नहीं बोल रहा था हाँ सलीम ने प्यून से कहा दोनों सिया के हॉस्टल की तरफ गय प्यून अंदर जाके सिया को बाहर लाया सर माडम आ गई है आपको जिन से बात करनी थी इतना कहकर प्यून चला गया सिया ने उसे दुबारा देखा उसे हलका हलका लगने लगा कि यह वही है पर वो शौर होना चाहती थी जी सर सिया ने कहा आदित्य ने हाथ इलाकर सलीम को क्वेस्चिन करने को कहा आप किसी अदिती को जानती है सलीम ने उसे पूछा जी उसनी कहा और आदित्य को देखा आप अंदर आईए प्लीज कहते हुए वो दोनों को अंदर ले गई यह वही हॉस्टल का रूम था जहां से अदित्य उसे फोन किया करती थी अदित्य रूम देख रहा था और सिया उसे नोटस कर रही थी सलीम ने उसे पूछा आप मुझे उनके बारे में कुछ बता सकती है हमें केस के सिलसले में उनकी जानकारी चाहिए आप बैठे प्लीज कहते हुए उसने दो चेर लगा दी जी सर वो मेरी बेस्ट फ्रेंड थी दो साल पहले उसका अक्सिडन्ट हो गया था वो अपने फ्रेंड से मिलने जा रही थी और एक ट्रक से उसकी टककर हो गई सिया अदित्य को याद करते हुए बोली क्या वो किसी अदित्य को जानती थी अदित्य से रहा नहीं गया और उसने directly सवाल पोच लिया जी हाँ सिया बोली वो अदित्य को पहचाननी की कोशिश कर रह थी पर अब उसे यकीन होने लगा था कि ये वही अदित्य का आदि है आदित्ये ने गहरी सांस ली और पूछा वो उस वक्त उसे से मिलने जा रहे थी? हाँ आदी, वो तुम से ही मिलने आ रहे थी सिया की आखों में अजीब सा खाली बन था आदित्ये के अंदर तो जैसे तुफान ने दस तक ही दे दिया था वो खड़ा हुआ और एक खिड़की से टकरा कर बाहर देखने लगा उसके आसों निकलने लगे और यकीन नहीं हुआ कि यह उसी की आदिती थी सिया को समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे आदित्ये को समझाए और सलीम के लिए तो यह सब आट अफ कोर्स था वो तो कुछ जानता ही नहीं था पर उसने आदित्ये को ऐसे टूटते हुए पहली बार देखा था सर, सर, आरी ओके? वो आदित्ये के पास जाकर बोला आदित्ये, she loves you very much मुझे आज भी याद है वो उस दिन कितने नकरे कर रही थी कितने कपड़ों के बाद कुछ रिसाइड हुआ कि उसे क्या पहनना है बहुत सुन्दर लग रही थी वो एक्तम परी जैसी सिया ने बताया आदित्ये की आँखों से आँसू तेज कती से बह रहे थे उसकी कोई तस्वीर है तुमारे पास? मुबाइल में होगी? उसकी अदिती बिल्कुल वैसे थे उसकी हर तस्वीर उसकी अलग-अलग शक्सियत बया कर रहे थी थोड़ी नकरीली, थोड़ी स्वीट, थोड़ी मस्ती खोर, थोड़ी गुसैल तस्वीर देखके मन में खयाल आया तू ज्यादा हुपसूरत थी या तेरे खयाल हर एक तस्वीर को आदित्ते हाँच से छू कर महसूस कर रहा था उसके आशो उसका दर्ड समझने लाइक नहीं था जिससे मिलने के सपने देखा करता था वो तो शायद अब कभी मिले की नहीं तेरे चेहरे पर मासूमियत भी क्या खूब चलगती होगी कयामत आजाती होगी तेरे मुस्कुराने पर वापस आजाना शोना फिर से कोई वज़ा ठूण लेंगे एक होने की यो दूर दूर ना तो मुझे अच्छे नहीं लगती है हर रात तुझे सपने में देखा है मैंने क्यों कभी समझ नहीं पाया कि तुप परिशानी में है क्यों तुने मुझे नहीं बताया शोना क्या मैं स्लाइट नहीं था कि तू कुछ शेयर करे मुझसे आदित्य मुबाइल को हग करके जूरूं से रोने लगा सलीम को समझ नहीं आ रहा था पर सिया जानती थी यही प्यार तो उसने अदिती के अंदर भी महसूस किया था दी के लिए अदित्य उसका मुर्डर हुआ है उसका अक्सिडन नहीं हो सकता सिया ने अदित्य को बताना चाहा अदित्य को गुस्सा आने लगा और उसने अपना हाथ दे मारा एक दिवार पर सलीम उसके पास आया सर क्या करें आप? हाथ से खून निकल रहा था उसने पूछा किसने किया उसके साथी? मुझे सब बताओ प्लीज वो बहुत समझदार थी हमेशे देखकर रूट क्रास करना सारे ट्राफिक रूल्स सब कुछ फॉलो करती थी अपनी स्कूर्टी की स्पीड सब कुछ मेंटेन होता था उसका ऐसे कैसे वो किसी ट्रक से स्कूर्टी टकरा सकती है ट्रक वाले का बयान यही था कि वो आगे से खुज गई की ले जाओंगा वो जहां भी होगी लेट हो गया मैं उसे ढूंडने में काश पहले ढूंड लिया होता तुझे तो कुछ नहीं होने देता आदित्य की आँख ही सूख नहीं पा रही थी जिसने इतने साल तरपाया वो अब उस तडप को देखने के लिए जिन्दा ही नहीं है सलीम अब समझने लगा था उसकी सिचुएशन उसे ऐसे देख कि उसकी भी आँखों में पानी आने लगा था उसके इस सक्त मिज्रास का राज पता लगने लगा था उसने आदित्य को संभालने की कोशिश की इस कम्रे ने कभी अदिती की आशिकी देखी थी उसे आज आदित्य का दिवानापन भी देखने को मल गया सलीम ने उसे संभाला सर प्लीस पूरी बात बताओ सिया क्या क्या हुआ था अदिती के साथ उसने सिया को देखते हुए कहा अधित्य तुम्हे आदय हमे क्याम के लिए गए थे तुम्हे फोन पर बताया था अधिती ने सिया ने कहा हाँ, वो भरी अवाज में बोला वहां हमारी क्लासमेट मेगा का मर्डर हो गया था उसकी डायरी के कुछ पन्ने हमें उसके रूम से मिले उसमें ये लिखा था कि राजीव सर जो की हमारे हां प्रोफेसर हुआ करते थे उनके साथ उनका फैर था पर उसने कुछ देखा था राजीव सर के घर पर और उसी बजह से उसे दो दिन बांद के रखा गया और उसे ड्रग्स दिये गए फिर राजीव ने उसे अपने दोस्तों विपन और मनुच के साथ मिलकर क्याम के दोरान मार दिया यहां पास में जुगई है वहां अदिती बच्चों के लिए खाना लेकर जाती थी वहां भी अदिती ने उन लोगों को देखा और कुछ दिनों बाद भच्चे गायब होने लगे उनके पैरन्स से पूछा तो बताये कि पुलीस उनकी सुनती नहीं मेखा की डाइरी के पन्ने अदिती ने डीन सर को दे दिये उन लोगों पर कारेवाई हुई पर वो जल्दी छूट गये और जिस दिन अदिती तुमसे मिलने आ रही थी ठीक उसी समय उसका अक्सिडेंट हो गया सबने कहा अक्सिडेंट था पर वो पक्का मर्डर था विपिन को अदिती ने कहते सुना था कि वो उसको भी मार देगा सिया ने पूरी कहानी उसे सुनाई अधिती ने मुझे ये सब क्यों नहीं बताया अधिती ने बूझा तुम अपने civil services के exams में विजी थे वो तुमें disturb नहीं करना चाहती थी वो बोली सब के बारे में सोचा करती थी वो उसके साथ देखो क्या हुआ इतनी अच्छी क्यों थी तुशो न मैं तेरे बिना जीऊंगा कैसे अधिती की आखों के आसु सूखने का नाम नहीं ले रहे थे तुम मुझे अधिती की पिक्स भेच सकती हूँ प्लीस वो नहीं उसके तस्वीरें तो अपने साथ रखी सकता हूँ न नमाखों से अधिती ने उससे कहा अधिती ने अपना नमबर दिया वो वहाँ से जाने लगा अधिती अपना खयाल रखना अधिती भी यही चाहती थी हमेशा तुमारी सलाम दी सिया ने नमाखों से उसे बाई करते हुए कहा भीगी आखों से अधिती ने हां में से रहलाया क्या तु मेरे लिए काम कर सकती हो अहां सिया बोली अधिती का हाथ किसे डोनेट हुआ है ये बताओगी प्लीज यहां से जाने से पहले एक बार उनसे मिलना जरूर जाओंगा सिया बोली ठीक है मैं एकजाट पता करके तुम्हें फोन करती हूं उसने उस कमरी को एक बार फिर जी भर के देखा और वहां से निकल गया दूर होकर तुछ से ये जिन्दगी अब बद्दुआ लगती है ये सास भी रह से मुझको अब ससा लगती है आधित्य ने अपनी गौगल लगाए वो अपनी सूजी हुई लाल आखिया अब किसी को दिखाना नहीं चाहता था गाड़ी में बैठते हुई उसने कहा मात्रे विपिन के क्लिनिक वापस ले चल ज़रा सर अमारे पास अरेस्ट वारन नहीं है उसका सलीम ने कहा अरेस्ट नहीं कर रहे हैं उसे बस उसके साथ पूच ताज करेंगे आधित्य ने कहा मात्रे नी गाड़ी दोड़ा दी विपिन के क्लिनिक की तरफ आधित्य का गुस्ष अपने पीक पर था विपिन के क्लिनिक पहुँचते ही उसकी कैबिन में खुस गया विपिन घबरा गया सर आप दुबारा आईए आपके साथ एक कब चाई पीनी है आधित्य ने कहा सर अभी मैं विज़ी हूँ विपिन ने फोन हाथ में लेते हुए बोला तो तुम्हें हम वेले देख रहे हैं सलीम उसका फोन चीनते हुए बोला चल बेटा प्यार से चाई के नाम से लिड़ा रहे है वरना नाक में रसी डाल के घसीट के ले जाएंगे कमजोर मत समझना और हमारे हाथ भी नहीं बंदे इतना ध्यान रखना थोबड़ा तोड़ देंगे यहीं फिर करवाते रहना एक्सरे यहां बैट के सलीम बोला चल आदित्य घसे में टेबल पर मारते हुए बोला विपिन का गिड़गडाना चालू था सिर मुझे कुछ नहीं पता क्या हुआ क्यू हुआ वो गाड़ी मेरी हुगी पर लड़कों ने खुद ही कुछ किया हुगा आदित्य उसे वहां से घसीट के अपने इंवेस्टिगेशन रूम में ले आया विपिन को इतना खुंखार आफिसर पहले कभी मिला नहीं था आदित्य जख्मी शेर की तरह हुगया था और भी ज्यादा खुंखार उसने उसे कुरसी पर बैठाया और उसका मुँ हाथ में इतनी जोर से पकड़ा कि उसके लिप्स की कोनों से बलट निकलने लगा वो दर्द की मारी करहाने लगा आदित्य ने उसकी बुरी तरह से धुनाई चालो कर दी तुने जो भी अभी तक किया है सब कुछ बता और ये बता तुने अदिती को क्यों मारा आदित्य ने उससे पूछा आदिती? उसने अदित्य की तरफ देखा बोल क्यों मारा उसे अधित्य का गुस्य अपनी चरम पर था उसने उसे दो घुसे और जमा दिये मारी मताप वो गुला आखे था तो कमजोर आम आगनी ही एक कड़क आई पियस के हाथ के घुसे से उसके सारे अस्ती बंजर हिल गए थे हरामी अभी तो शुरुआत है देख तुझे कितना टॉर्चर करता हूँ उसने उसका मूँ एक पानी की भरी बाल्टी में डाल दिया विपन पिल बिला उठा सलीम इतने में इलेक्ट्रिक शौक ले आया सर लगा दूँ लगा साले को आदिती ने गुस्से में कहा विपन बोला मैं बताता हूँ वो लड़की तो पीछे ही लग गई थी जुग्यों तक पहुँच गई थी पुलीस को पीछे लगवा दिया था तो तो किसी को भी मार देगा आदिती गुस्से से भरी आँखों से उसे देखते हुए बोला सलीम इसका कंफेशन रिकॉर्ड कर आदिती ने कहा अच्छी खातिर कर इसकी आदिती के अलावा नजाने कितनों का गुनेकार है ये बागी की कनेक्शन बता तेरी फार्मा कंपनी का एमडी, डॉक्टर मनोज और राजीव सब तेरी साथ काम करते हैं ना आदिती ने पूछा विपन आप बोलनी की कंडिशन में नहीं जाथ सलीम ने उसका हाथ करन से छुआ दिया वो इतनी जोर से जीखा कि पूरा हॉफिस हिल गया हाँ, फार्मा कंपनी का एमडी हमसे बच्चों की बलड सैंपल टेस्ट करवाता था और हर बलड ग्रूप के कुछ बच्चे उठवा लेकर अपने मेडिसिन ट्राल में उसको यूज करता था विपन हाफ दे हुए बोला, बहुत बच्चे मरते थे, फिर उन्हें अपनी टेस्ट लाग के पीछे ये जगा में दीवार बना के चुनवा देता था वो आगे बोला जो बच्चे अभीताक उठाए उनमें से कोई जिन्दा है, आदित्य ने पूछा नहीं, विपन बोला कितने कमीने हो तुम लोग जंद पैसों के लिए कितने घर उचाड़ती है और मेरी तो दुनिया ही लुटा दी तुमने कहते हुए आदित्य ने उसे और पीटना चालो कर दिया सरी मर चाहेगा सलीम ने कहा मर ने दो सलीम वैसे भी जेल में महमान बनके खाना खिलाने से अच्छा है इसके हाथ पैर तोड़ देते हैं ताकि जिन्दा बच भी गया तो जेल से रिहाई के बाद भी ये किसी काम का न बचे आदित्य ने उसके हाथ पैर की हड़ियां तोड़ दी रूम से बाहर निकलते हुए सलीम बोला सर इसका कनफेशन रिकॉर्ड करके इसको देते हैं लोकल पुलीस को अभी इसके साथियों को पकड़ कर केस मजबूत करके फिर अवाले करते हैं जल्दी गया है आदित्य बोला ये एमडी चौबे खुशी उसके पीछे गई थी ना देखो ज़रा लोकेशन और फोन करो से आदित्य ने सलीम से कहा सलीम ने खुशी का नंबर ट्राइ किया पर वो आउट ओफ रीच था राओर को भी ट्राइ किया पर वो भी नहीं लग रहा था सलीम ने कई बार ट्राइ किया पर नंबर नहीं लगे उसने ये बात आदित्य को बताई सर उन दोनों का फोन नहीं लग रहा है कहीं किसी मुसीबत में ना हो मैंने खुशी को GPS आउन रखने के लिए कहा था लोकेशन ट्रेस करो जरा उसके आदित्य ने कहा सलीम उसकी लोकेशन ट्रेस करने लगा सर ये नंबर एकी जगा पर बंद है पिछली दो घंटे से कुछ करबर लगती है सर सलीम बोला हाँ कुछ प्रॉब्लम है चलो मेरे साथ लोकेशन को फॉलो करते हैं कहते हुए आदित्य सलीम के साथ उस लोकेशन को फॉलो करने लगा वो एक सून सान जगा पहुँचे देखा सामने एक बिल्डिंग है और बाहर सी देखने पर पुरानी लग रहे है बिल्डिंग के पीछे कुछ मेटाडूर पड़ी थी जिन पर सेम फार्मा कंपनी का लोगो लगा हुआ था अदित्य का दिमाग ठंका यहां उरा सारा गुर को पर वो और सलीम वहां उतर गये उसने मातरे को गाड़ी पीछे लिजाने को बोला खर कमिशनर को फोन लगाया और बैक अप मंगवाया अंदर जाकर देखना चाहिए उन दोनोंने सूचा और अपनी गन लोट करके हाथ में पकड़ी दोनों अंदर एंटर हुए बाहर से जितनी बिल्डिंग पुरानी थी अंदर से वो वेल कंस्ट्रक्टिड लग रही थी सामने CCTV भी था दोनों बचते हुए अंदर खुसे उसने एक रूम में छांक के देखा कुछ बच्चे बेड़ पर पड़े हुए थे अधित्य को याद आया ऐसा ही मंजर उसने अपने सपने में भी देखा था उसे ये जगा चानी पहचाने लगे वो कंड़े के अंदर गया सलीम के उपर देखने का इशारा किया जैसे वो कह रहा हूँ CCTV है या नहीं सलीम ने हर तरफ नजर दड़ाई उस कमरे में कोई CC भी नहीं था वो दोनों अंदर गए उन्होंने देखा बच्चों की हालत बहुत खराब थी कुछ की स्किन में फोड़े उब्रे हुए थे कुछ दो शायग मर भी चुके थे उसने दोबारा कमिशनर को फोन किया और अम्बुलेंस भी अरेंज करवाने को कहा बच्चों की दैनी ये हालत देख कि दोनों को बहुत बुरा लग रहा था ना जाने कितने सालों से कि सब हो रहा है कितने घर उजार दी इन लोगों नी स्वार्थ के लिए आदित्य बोला आदित्य और सलीम नेक्स्ट रूम में खुसे वहाँ एक बच्चरा स्ट्रेचर से बांद के रखा हुआ था उचीक रहा था उन्हें किसी के आने की आहच हुई वो वहाँ रखे हुई बॉक्स के पीछे छिप गए एक वोट बॉय आया और नर्स भी साथ थी वो बात कर रहे थे डॉक्टर राजीव और मनूज आते हुँगे इस बच्ची को चुप कर वरना उनका घुसा तो हम जानती है आदित्य और सलीम को ये सब देख कर घुसा आ रहा था उन्होंने देखा वो दोनों मनूज और राजीव वह अंदर आ गए है सब रेडी मनूज ने इंजेक्शन हाथ में लेते हुए पूछा येस सर नर्स बोली आदित्य से रहा नहीं गया उसने बाहर निकाल के मनूज और राजीव को अपने हाथों में दबोच लिया नर्स चिला कर बाहर भागने लगी कि सलीम ने उसे पकड़ लिया और वाट बॉई ने उस पर कुरसी मारनी जाही तो सलीम ने बच्चते हुए उसके पैर में गोली मार दी नर्स और बागी दोनों को यहां से ले जा पाओगे राजीव ने कहा तुम्हें क्या लगता है तु डराएका और हम डरेंगे अधित्य ने जबाब दिया और उसनी एक पंच राजीव के मूँ पर टिका दिया और लाध हाथ था अधित्य का एक ही में खून निकलने लगा मनूच की भी सुताई होने लगी दोनों को लगातार थप पर घूसे पढ़ने लगे थोड़ी देन में दोनों की हालत पतली हो गई मार खाने की बाद दोनों की हालत बिगड़ने लगी थी उन्होंने मूँ खोलना चालू कर दिया बताते हैं सर आप लीस मारिये मत यहां राइट में जाकर नीचे बेस्मेंट है वहाँ एक कंट्रोल रूम है वहाँ वो रूज आता है अब इवे वो वहीं है आपके कुछ ऑफिसर्स भी उसने नीचे ही बांध रखे हैं जाते जाते दोनों ने उन्हें कुरसी से छोड के खड़ा करके पीछे से पैरों में दो दो गोली मार दी आधिति का गुस्सा वैसे ही ज्यास था उसकी अधिति जो छीन ली थी लोगों ने है सलीम रिपोर्ट बनवाना कि दोनों भागने की कोशिच कर रहे थे तो गोली मारन में फिर गटवाने के अलावा कोई आप्शन नहीं बचेगा ना जीने के रहेंगे ना मरने के दो कोड़ी की आउकात के साथ जींगे जेल से रिहा होकर भी गोलियों की आवास सुनकर उनके कुछ आदमी अलर्ट हो गए अब सलीम और आधित 20 मिन तक जाने लगे रास्ते मे कुछ और लड़कों की हड्यां तोड़ते हुए एक रूम में उन्होंने देखा राहूल और खुशी को वहां बांदा हुआ था राहूल के मुझे खूँ निकल रहा था और खुशी बुरी तरह जखमी पड़ी थी उन्होंने उन्हें चुड़वाया राहूल ने कहा सर इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हा अरे फोन की घंटी भी बजे